लार्स के लेक्षर में हमने देखा था कि हबी डीपार्टमेंट't के पॉइंट ऑफ से ईमुनोलोजी के से क्या क्या स्थिग में मुस्ored आ सकते हो याज की ये कन सपने हो चाल मेरे सपते में आज की लिक्चर में देखेंगे लेकिन उससे पहले अपना जो फेवरेट चैनल है बियोंड बेसिक लर्निंग उसको अभी सब्सक्राब कीजिए और बेला आइकन को दबाईए आज का पहला सवाल हम देखेंगे पहला सवाल है एंटी बॉडिज आर यानि एंटी बॉडिज की सीद से बनी है अप्शन है प्रोटीन ऑप्शन दो ग्लाइको प्रोटीन ऑप्शन तीन कार्बोहेड्रेट ऑप्शन चार नुप्लिक एसिड अगर हम एंटी बॉडिज का स्ट्रक्चर देखेंगे तो जनरले तो कार्बोहेड्रेट और प्रोटीन से बना हुआ है अगर चीज कार्बोहेड्रेट और प्रोटीन से बनी होते हैं तो उसको हम ग्लाइको प्रोटीन बोलते हैं कि उसमें अमॉंड जो है दो चीज़े का उसमें से कौन से चीज़ का सबसे ज्यादा आमॉंड है इस सबसे कार्बाहर्डिट का आमॉंट ज्यादा है और अब प्रोटिन का आमॉंट कम है तो उसे हम प्रोटियोग्लाइकांस बुलेंगे तो इस question में answer आएगा अपना option दो ग्लाइकोप्रोटिन क्यूंकि अपना एंटिबॉडिज है वह कार्बाहर्डिट और और अब प्रोटिन कामॉंट ज्यादा है और कार्बाहर्डिट कम है इसलिए हम उसको ग्लाइकोप्रोटिन से बुलेंगे तो option B यह सवाल का जवाब है अगला सवाल हम देखेंगे अगला सवाल है सवाल में पूछा गया है कि सीरम में अगर हम देखेंगे तो अंटिबॉडिज का कॉंसेंट्रेशन यानि परसेंटेज जो है वह कैसा रहता है यानि हाय आमांड से लो आमांड तक इन शौट में इसा पूछा गया आप्शन है आप्शन ए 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 आप्शन तीन है आप्शन ए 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 आप्श अगर हम देखेंगे कभी भी कि सबसे अगर आमांट हम देखेंगे किस चीज का सीरह में ज्यादा होता है और सबसे कम कौन सा एंटिवोडिस का आमांट ज्यादा होता है अगर उसका हम से क्वेंस देखेंगे कभी भी तो सबसे ज्यादा जो अमांट होता है वह आई जी जी का होता है और सबसे le o amon49 एक्रां में होता है अगर अगर उसी हिसाब से देखेंगे हम तो सबसे कम यानि ऑई जी gg ca joamon सबसे कम होता है उसी सबसे अगर हम देखेंगे तो option a और option d इसमें ही सबसे कम 議 का one सबसे आखरी में दिया वाला है तो बाकी option बी और option सीकर्ट जाएंगे बचेंगे option A और option D लेकिन अगर हम देखेंगे कि स्टार्टिंग में ही amount IGM यहाँ पर option A में बताया गया कि IGM सबसे ज्यादा है लेकिन हमें पता है जैसे कि IGG सबसे ज्यादा होता है सिरह में तो इसी सबसे अपना option आएगा option D सबसे ज्यादा amount option D में जो बताया गया है उसे सबसे सबसे ज्यादा amount IgG उसके बाद IgA IgM IgD और IgE इस सिक्वेंस में आ जाएगा तो इस सवाल का जवाब आएगा option D अगर हम अगला सवाल देखेंगे अगला सवाल है J chain is present in अगर हम antibodies का structure देखेंगे तो हमें जैसे पता है कि IgG IgD और IgE यह जो antibodies है यह monomore में है IgA जो है वो dimer में है और IgM जो है वो pentamer में है और अगर हम J chain का structure देखेंगे सब antibodies में तो सिर्फ जहां पे dimer या pentamer होगा उस चीज में ही हमें J chain लगेगा J chain यानि जो joint करने के लिए लगता है पहला है IgA option 2 IgM तिसरा option है बोथ A and B और लास्ट का option है IgE तो हमें जैसे पता है और हम आप इमेज में भी देख पा रहे हैं कि J chain जो है वो dimer और पेंटाप्र में available है और हमें जो इसे पता है कि IgA और IgM IgA डाइमर है और IgM पेंटामर है तो इसलिए अपना जो इस सवाल करने का option C बोथ A and B यानि है IgA and IgM ये दोनों में भी J chain प्रेजेंट होता है अगला सवाल है विच आप दो फॉलिंग इम्मिनोग्लोबलीन मेंग दे लार्जेस्ट पर्सेंटेज इन दे ब्रेस्ट मिल्क option है IgM IgD IgG और IgA जैसे हमें पता है और हमने लास्ट लेक्चर में में डिसक्स किया था कि जो हो एंटीबॉडिज आईजी ए वह डाइमर है और उसके उपर सिक्रेटरी प्रोटेन रहता है इसलिए वह सब सेक्रेश्चेंज जो रहते हैं रहता है ब्रेस्ट मिल्क या कोलस्टरम जो है उसमें जनले आईजी एप आया जाता है और क्यूंकि सिक्रेट हो जाता है डी आइजब इसको इस सवाल का जवाब जो आएगा को अप्शन डी कि नेक्स सवाल है और ए당ों डॉप्स कंटेन ना दो इस WOW उसमें क्या रहता है इसता सवाल में पूछ और और यह अगर हम एक एक सवाल जो पूछे गए उसका अगर ऑप्शन्स देखेंगे हम तो जनरली जो वैक्शिन्स रते पोलियो जो और पोलियो ड्रॉप जो है वह वैक्शिन का ही एक पार्ट है उसमें जनरली क्या होता है कि जो पोलियो को वह वह रहते उसको हम जो आटिनेटर जनरली करते यानि उसका एंटिजनिसी रता है लेकिन पैथोजनिसी नहीं रता ऐसा है यानि अगर वह पोलियो को ड्रॉप बच्चे की शरीर में जाएगा तो बॉड़ी को पता चलेगा कि कोन सा थो फॉरें पार्टिकल्स आ जाता है जिसके वज़े से जो हर्म फुल जो प्रॉब्लम हो सकती है बच्चों को वह नहीं होती वस्त वैक्शिन के वज़े से कि उसका जो वाइरस उसके अंदर पोलियों के वैक्शिन के अंदर रहता है उसको जन इन्विटेड किया होता है अगले प्रोसेस है वह हम देखेंगे तो पहला उप्षेंस उन्होंने बताया कि हर्वेस्ट एंटिबाडिज हर्वेस्ट एंटिबाडिज यानि जन्रेली मोनोकूलन एंटिबाडिज रते लेकिन जनरेली कैसा है कि अगर कुछ इंफेक्शन हुआ आए जनरली अगर सनेक बाइट हुआ तो उसको र लेकिन में अक्टिवे 2 हतने अगर हम एक्ट्रेटर कर तो न ही हो जाएगा उसको और उसके अगहे दो कि सकती बूर्ट मिल सकती और किसी को नहीं मिल हो जाएगा और वह आगे चलके पारालाइज हो जाएगा या किसी और गन्स वह पैथोजन डामेज कर देगा इसलिए एक्टिवेटर पैथोजन नहीं रहता है वक्षिन में कभी वक्षिन में जो रहता है वह ग्राज अटेनुएटर पैथोजन से रहते हैं जो लास्ट ऑप् बाकी के उसको भी क्या बोलते हैं अगर हमें समझ में आएगा तो इसके आगे अगर कुछ अलग-अलग सवाल भी आएगे तो हम उसको इसलिए कर सकेंगे ओके तो इस प्षिन का जो एंसर है वह ऑप्षिन सी अटेनुएटर पैथोजन अक्या रabout सवाल है टायप टाइप अ उपने में बताएं गए कि कान बीजिटी दोनेट टुट टाईप इनदीजिवल आफ चाहिटिसेंद टाईफ। t07b इनल्जिवल्भ एंपशन सी कंटेनट टायप एंटी जन अंट सारफेशा equalो कि up Daugh आएफ हम देखेंगे कि जो ए टाइप का ब्लड होता है उसके आरबीची के ऊपर ए अंटिजन होता है बी अंटिजन नहीं होता और जनरेली हम जब ब्लड डॉनेट करते हैं तो उसी गूरूप को ब्लड डॉनेट करते हैं और उसमें भी पॉजिटिव निगेटिव भी देखना जरूरे यानि कि अगर इसका जवाब देखेंगे तो इसका जवाब आएगा क्योंकि कैसा है कि यह जो डोनेट करने वाला जो परसने उसका तो यह ब्लड गूर्प वाला एको पर दे सकता है और बी वाले को भी आवेलिबल है तो जब डोनेट करने वाला परसन उसका गूर्प अगर है तो वह एक को बीड़िकर कर सकता है और यह भी को भी कर सकता है इसलिए इसका जवाब आएगा ऑप्षिन ए अब बच्छे वाले ऑप्षिन के बारे में अगर हम देखेंगे तो जो दूसरा ऑप्षिन है कैन भी उच्टू डॉनेट टू टाइप बी इंडिज्वल ए जिसका ब्लड कुप ए है वह कभी ब्युक्त को डॉनेट नहीं कर सकता क्यूंकि उसके यर्मिया जो आंटीजन रहते टे वाली के बी एंटिजन रहता है और एवाले के एंटेजन रहता है इसलिए ओपोजिट हो जाएगा इसलिए हम कभी जिसका ब्लड गुप ए है वह ब्लडड का ब्लड हम भी को नहीं दे कि इसमें बता है कि हम कभी अर्ष फॉजय को यह सकते लेकिन यहाँ पर नमेंशन किया कि कि यानि यह आरेस फॉजटुटुटुव को देना है या भी आरइस फॉजटुटुव को यह देना रहसा कुछ भी इस पे mention नहीं किया इसलिए भी उसका सवाल नहीं आएगा यह सवाल का जवाब यह भी नहीं आएगा इसलिए actually जो जवाब आएगा वह option यह आएगा can be used to donate type a बी इंडिज्यॉड आज आज आपको सवाल के बताई है वह आपको समझने आये होंगे जो बेसिक कंसेट भी बताइए वो भी आपको समझने आये होंगे और हम आगले लेक्चर में देखेंगे की और दुस्ते जो basic सवाल्स है या concept है जो क्या आ सकते हैं और उसको उपर क्या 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 questions पुछे जा सकते हैं और भी हम अगली लेक्चर में देखेंगे लेकिन उससे पहले अपना जो फिज़्वरेट चैनल है विवन्ड बैसिक लर्